हेलो गाइस, कैसे हो आप लोग। I am Kumar Madhukar और आप देख रहे हैं kmlearning channel. और आज मैं आपको kmlearning channel के अंतर्गत जो प्रस्तुत करने वाला हूं वो बहुत ही आपको अच्छा लगेगा, क्योंकि आप लोगों को पता होगा कि जो पंचायती राज इंस्टीट्यूशन है उससे रिलेटेड क्वेश्चंस पूछे जाते हैं और हंड्रेड परसेंट मैं श्योर करता हूं कि मेरा जो पंचायती राज इंस्टीट्यूशन के ऊपर लेसन आने वाला है उससे आपको काफी फायदा पहुंचने वाला है। लेकिन हम स्टार्ट करेंगे उसके पहले मैं आप लोगों के सामने जो प्रेजेंट करने वाला हूं वो है क्वेश्चंस, प्रैक्टिस क्वेश्चंस, जिसके अंतर्गत आपको ये पता चलेगा कि पंचायती राज इंस्टीट्यूशन आप कितना जानते हैं। और उसके बाद हम उस वीडियो को अपलोड करेंगे, पंचायती राज इंस्टीट्यूशन के बारे में लेसन्स बनाएंगे, तब फिर आप चेक कीजिएगा कि पंचायती राज इंस्टीट्यूशन में अब आप कितना कंफर्टेबल हो सके। तो आइए देखते हैं हम kmlearning channel पे। और आप हमेशा kmlearning channel को जैसे आप लाइक करते हैं उसी लाइक करते रहिए, सब्सक्राइब करते रहिए और बेल आइकन को प्रेस करके रहिए रखिएगा ताकि आपको सारा इन्फॉर्मेशन मिलता रहे हमारे वीडियोस के बारे में। Okay, so let's start. Consider the following statements. पहला स्टेटमेंट है seventy fourth constitutional amendment is related to Panchayati Raj institution. दूसरा स्टेटमेंट है panchayat has been entrusted with duties and functions in twenty nine matters matters. तो बता सकते हैं क्वेश्चन यह है which of the above statement is are correct. Option आपको पता ही है ए बी सी डी। तो seventy fourth constitutional amendment is related to Panchayati Raj institution, Panchayat has been entrusted with duties and function in the twenty nine matters. If you are correct then you have to give the answer. और एक चीज और आपको बता दूं कि मैं इस जितने भी क्वेश्चन मैं यहाँ प्रेजेंट करने वाला हूं इसमें से बहुत सारे क्वेश्चंस का मैं राइट क्वेश्चन का आंसर करेक्ट प्रोवाइड करूंगा, बट एक दो क्वेश्चन जो होंगे या दो तीन क्वेश्चन मान के चलिए कि उसमें उसका आंसर मैं रॉन्ग प्रोवाइड करूंगा, जिसका करेक्ट आंसर आपको कमेंट बॉक्स में प्रोवाइड करना है। ओके, चलिए तो इसका आंसर देखिए, मेरे अनुसार मैं आपको बता दूं कि सेवेंटी फोर्थ कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट किससे रिलेटेड है? अर्बन रूरल अर्बन डेवलपमेंट या सॉरी अर्बन गवर्नमेंट से रिलेटेड। जैसे अर्बन लोकल गवर्नमेंट होता है तो उसके लिए सेवेंटी, जैसे म्युनिसिपैलिटी, म्युनिसिपल कॉर्पोरेशन, ये सब, तो सेवेंटी फोर्थ कॉन्स्टिट्यूशनल में, जबकि seventy third constitutional amendment is related to Panchayati Raj institution, correct. और दूसरा है panchayat has been entrusted with duties and functions in twenty nine matters. अब आपको इसमें आइडेंटिफाई करना है ट्वेंटी नाइन मैटर्स है तो ट्वेंटी नाइन मैटर्स है, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? करेक्ट स्टेटमेंट कौन सा है? करेक्ट स्टेटमेंट हो जाएगा दूसरा, बी, क्योंकि ये सेवेंटी थर्ड है आपको पता ही है, बाकी उनतीस आइटम्स हैं, इस चीज को भी आप देख लीजिएगा। प्लस में ये भी देखिएगा कि अर्बन गवर्नमेंट जो है, लोकल गवर्नमेंट, उसमें कितना है और पंचायती राज इंस्टीट्यूशन में कितना है। ये दोनों ही एक बार आप जरूर देख लीजिएगा अपने कॉन्स्टिट्यूशन के आधार पर। चलिए question number two, which state implemented first Panchayati Raj institution after constitutional amendment regarding Panchayati Raj institution? Panchayati Raj institution से रिलेटेड जब पहला सेवेंटी कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट हुआ था, जो बड़ा लार्ज स्केल पे हुआ था, जैसा कि हम लोगों ने अभी देखा सेवेंटी थर्ड कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट, तो पर कौन ऐसा स्टेट था जो इमीडिएटली पंचायती राज इंस्टीट्यूशन को लागू कर दिया था? उत्तर प्रदेश, बिहार, राजस्थान, उड़ीसा, इनमें से कौन सा होगा? चलिए इसका आंसर मैं आप लोगों को प्रोवाइड कर देता हूं, अगर गलत हुआ तो आप मुझे करेक्ट कीजिएगा। इसका आंसर होगा Bihar. Bihar Panchayati Raj institution act pass हुआ था immediately seventy third constitutional amendment के बाद, मतलब नाइनटीन नाइंटी टू में। नाइनटीन नाइंटी वन में कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट आया था, नाइनटीन नाइंटी टू में ये लागू हो गया था, एक्ट आ गया था बिहार में। ओके, अब आते हैं next question number three, what is the maximum gap of period between two meetings of the Gram Sabha? Panchayati Raj institution में आपने देखा होगा टायर्स है, लेयर्स है। सो ग्राम सभा जो होता है उसमें दो मीटिंग के बीच में कितना होता है? जैसे हम लोग जानते हैं ना कि पंचायती ग्राम सॉरी पार्लियामेंट में सिक्स मंथ का एक गैप होता है मीटिंग, दो मीटिंग के बीच में, that is the maximum limit. So what will be the maximum limit between two meetings of the Gram Sabha? Six month, three months, two month, one month. तो इसका आंसर है, बता सकते हैं? चलिए नहीं बता रहे हैं तो मैं आपको बता देता हूँ, answer is three month. So three month में एक मीटिंग होना चाहिए और इस तरह से चार मीटिंग होना चाहिए पूरे साल में। Okay, so this is answer is B. अब आप करेक्ट कीजिएगा मुझे कि मैं आंसर गलत बता रहा हूँ या रॉन्ग बता रहा हूँ। और ये भी बता देता हूँ कि मेरा जो आंसर रॉन्ग होगा वो विलिंगली जानबूझ के मैं बता रहा हूँ कि आप कितना करेक्ट करके कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं। Question number four, consider the following statements about Gram Sabha. अब ग्राम सभा के बारे में हम लोगों ने कुछ देखा कि मीटिंग की बात हुई, तो यहाँ पे अब ग्राम सभा के बारे में तो देखिए रोल ऑफ the ग्राम सभा में आपने पढ़ा अगर होगा तो मैं आपको बता दूं कि स्टेटमेंट में है identification of beneficiaries for different schemes, पहला स्टेटमेंट, वॉलंटरी लेबर और कंट्रीब्यूशन फॉर कम्युनिटी वेलफेयर, और तीसरा है providing assistance in mass education and family welfare. Which of the above statement is or are associated with the function of Gram Sabha? Gram Sabha के फंक्शन से एसोसिएटेड है ये आपको बताना है कि है या नहीं है। एक और दो, दो या तीन, तीन या एक दो तीन।
कौन सा है? देखिए, बेनिफिशरी को भी आइडेंटिफाई करने का काम, कोई भी स्कीम लॉन्च क्यों ना हो, बट बेनिफिशरी को जब आइडेंटिफाई करने की बात आती है तो ग्राम सभा को ही जिम्मेदारी दी जाती है। उसी तरह से वॉलंटरी लेबर और कंट्रीब्यूशन, मतलब कम्युनिटी वेलफेयर के लिए जो भी होता है, जैसे गड्ढा या मैदान साफ करना, ये करना वो करना, ये सब चीज भी ग्राम सभा के द्वारा ही निर्णय लिया जाता है या किया जाता है। उसके बाद असिस्टेंस इन मास एजुकेशन, तो मास एजुकेशन में स्कीम ही मान के चलिए कि जब स्कीम ही इन्फिल्ट्रेट होता है, डाउनवर्ड होता है, डाउन फिल्ट्रेट होता है, अल्टीमेटली ग्राम सभा के लेवल पे ही आता है, जहाँ पे बेनिफिशरी को आइडेंटिफाई किया जाता है, तो फैमिली वेलफेयर, एजुकेशन वेलफेयर के बारे में बताया जाता है। तो I hope कि ये तीनों स्टेटमेंट करेक्ट है मेरे अनुसार। So answer will be the D, one two three, all statements are given are correct and the function, it is related to the function of the Panchayati Raj institutions, Gram Sabha. Okay, चलिए, consider the following statement, quorum for meeting one twentieth of the total member of it. जो पंचायती राज इंस्टीट्यूशन में है कोरम कितना होता है भाई? One twentieth of the total member of the meeting. आप लोगों ने पार्लियामेंट में भी पढ़ा हुआ है कि कितना कोरम होना चाहिए, वहाँ पे वन टेंथ होता है, तो यहाँ पे वन ट्वेंटियथ होता है या नहीं होता है, ये आपको देखना है। फिर एवरी मीटिंग प्रिसाइडेड बाय मुखिया और उप मुखिया, तो क्या मुखिया के द्वारा होता है या उप मुखिया के द्वारा होता है? तो ये जो होता है ये बेसिकली आप देखिएगा, ये क्वेश्चन जो है कंसिडर the following statement, ये ग्राम सभा के द्वारा है। ग्राम सभा, ग्राम सभा मैं छूट छूट गया था मेरे से लिखने के लिए, तो आप देख लीजिएगा एक बार gram sabha. So consider the following statement about Gram Sabha. So quorum one twentieth of the total member of it, every meeting presided by Mukhiya और Mukhiya. So both are the correct answer. C, both are the correct statements. One twentieth चाहिए होता है और मुखिया के उपस्थिति में मुखिया अध्यक्षता करते हैं, प्रिसाइडिंग करते हैं, और मुखिया के अनुपस्थिति में उप मुखिया करते हैं। अब आपका आंसर क्या होगा ये कमेंट बॉक्स में जरूर डालिएगा। बस कमेंट में जब आंसर डालते हैं तो आप जरूर ध्यान रखिएगा कोरम, इस तरह से कुछ टर्म डाल दीजिएगा। क्वेश्चन नंबर फाइव डालना है तो क्वेश्चन नंबर फाइव डाल दीजिएगा and answer this so that I can check it and I can reply you. चलिए question number six, how many gram panchayats are there in Bihar? Very nice question. इसका क्वेश्चन आंसर तो आप लोगों को बताना ही पड़ेगा कि कितना है ग्राम पंचायत बिहार में। Can you tell me how many gram panchayats are there? five thousand four hundred thirty-one, five eight thousand four hundred seventy-one, seven thousand seven hundred fifty-two, nine thousand fourteen. ये तो मुझे भी नहीं पता है। So I will hope I I hope कि आपको पता होगा। मेरे अनुसार ये आंसर जो है एक होना ए होना चाहिए, five thousand four hundred thirty-one. So guys, you have to tell me the correct answer of this question.
So so question number seven, what is the maximum reservation provided for backward classes in composition of Gram Panchayat as per the Bihar Panchayati Raj Institution Act? Bihar Panchayati Raj का एक्ट जो है उसके आधार पे बैकवर्ड क्लास के लिए कितना परसेंट सीट रिजर्व रखा गया है? अब आपको इसका आंसर देना है fifty percent, thirty three percent, twenty five percent, twenty percent. What will be the answer? So overall it should be the twenty percent of the seats, it should not exceed the twenty. Backward class के लिए only twenty percent seat has been reserved in Panchayati Raj Act Bihar के लिए, ठीक है। तो ये आप एक बार फिर से देख लीजिएगा जरूर, अगर गलत होगा तो कमेंट बॉक्स में आप बताएंगे ही, क्योंकि ये मैं क्वेश्चन के थ्रू आप लोगों का टेस्ट ले रहा हूँ। मतलब आप लोगों को ये बताना चाह रहा हूँ कि आप जब चेक कीजिए कि आप कहाँ पे हैं, कितना क्वेश्चन आपका करेक्ट होता है और आपको क्या क्या स्टडी करना है इस टॉपिक पे, पंचायती राज इंस्टीट्यूशन पे, और उसके बाद आने वाले दिनों में मैं इस पे इसके ऊपर दस पाँच दस लेसन अपलोड करने वाला हूँ। चलिए क्वेश्चन नंबर आठ, consider the following statement about no confidence motion for Mukhiya. आपको पता है नो कॉन्फिडेंस मोशन तो हर जगह लाया जाता है, पार्लियामेंट में, असेंबली में। सो यहाँ पे ग्राम पंचायत में भी ये बातें हुई है कि भाई नो कॉन्फिडेंस मोशन का प्रोविजन हम वो वहां भी रखा जाए, तो रखा भी गया। अब उसकी कंडीशन देखिए, requisition of the special meeting for no confidence motion need support of one fourth, need support of one fourth. मतलब ग्राम पंचायत में अगर नो कॉन्फिडेंस मोशन लाना है मुखिया के अगेंस्ट में तो क्या करना होगा, स्पेशल मीटिंग होगा, और स्पेशल मीटिंग के लिए कम से कम one fourth of the total number of voters should be there. पहला कंडीशन। दूसरा कंडीशन है no no confidence no no confidence motion will be introduced in the first two year. क्या ये कंडीशन है? अगर आप लोगों ने पढ़ा होगा पंचायती राज इंस्टीट्यूशन में तो ये चेक कीजिएगा कि क्या चुनाव के बाद दो साल तक कोई भी नो कॉन्फिडेंस मोशन नहीं लाया जा सकता है। उसके बाद है no no confidence motion during the last six month of the term. तो क्या ये भी लिखा हुआ है कि पांच साल का टर्म होता है तो लास्ट सिक्स मंथ में भी नो कॉन्फिडेंस मोशन नहीं लाया जाएगा। उसके बाद once no confidence motion is rejected, अगर नो कॉन्फिडेंस मोशन इस स्पेशल मीटिंग के थ्रू लाया गया तो क्या ये no fresh motion for one year, मतलब रिजेक्ट अगर हो गया तो क्या एक साल तक अब कोई नो कॉन्फिडेंस मोशन नहीं लाया जा सकता है? ये स्टेटमेंट आपको चेक करना है, टोटल फोर स्टेटमेंट। ध्यान रखिए ये सब क्वेश्चन इसलिए मैं दे रहा दिया हूँ क्योंकि आपको इसके थ्रू न केवल आपको रिवाइज होगा बल्कि आप इमीडिएटली उसके बारे में, पंचायती राज इंस्टीट्यूशन के बारे में कम समय में बहुत सारा चीज सीख सकते हैं। तो देखिए यहाँ पे आंसर क्या होगा, एक दो ए बी सी डी, बताइए इसमें क्या आंसर होगा अगर आप बता सकते हैं तो। थोड़ा मैं टाइम दे रहा हूँ आपको यहाँ पे।
Requisition for special meeting, one fourth members are required for a special meeting to pass to propose for no confidence motion. Is it correct? No confidence motion जो है पहला दो साल में नहीं लाया जा सकता है, लास्ट सिक्स मंथ में नहीं लाया जा सकता है, और एक बार रिजेक्ट हो गया तो पूरे एक साल तक फिर से दोबारा नहीं लाया जा सकता। तो इसका आंसर होगा ए, सारा स्टेटमेंट करेक्ट है। वन टू थ्री फोर। वहां पे जब भी नो कॉन्फिडेंस मोशन होगा तो स्पेशल मीटिंग लाई जाएगी और उस स्पेशल मीटिंग में one fourth of the total member का होना बहुत जरूरी है। उसके बाद नो कॉन्फिडेंस पहले टर्म के पहले दो साल में नहीं लाया जा सकता है, मतलब जैसे ही मुखिया का नेतृत्व अपॉइंटमेंट हो गया तो दो साल तक नहीं लाया जा सकता है, और लास्ट सिक्स मंथ में भी नहीं लाया जा सकता। पांच साल का टर्म होता है, आपको पता ही है, और एक बार रिजेक्ट हो गया तो पूरे ईयर तक फिर दोबारा नो कॉन्फिडेंस मोशन लाया नहीं जा सकता है। ठीक है, तो ये हो गया protection and no confidence motion के बारे में, तो ये करेक्ट आंसर हो गया। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, panchayat samiti is the co terminus to. Panchayat samiti जो है को टर्मिनस माना जाता है किसका? ग्राम सभा का, कचहरी का, ब्लॉक का, जिला का। अब ये बताइए कि पंचायत समिति होता कहाँ और किसको किसके लेवल में को टर्मिनस बोला जाता है। If you know then you will be knowing about that. Panchayat samiti कहाँ होता है आपको पता ही है ना, ग्राम सभा है ना, जो भी है बताइए। इसका आंसर है ब्लॉक लेवल पे पंचायत समिति होता है। लास्ट क्वेश्चन बहुत ईजीएस्ट है, Panchayati Raj institution in Bihar is two tier system, three tier system, four tier system, none of the above. क्या है भाई ये तो आप फटाक से इमीडिएटली चुटकी में बता देंगे ना। One snap of finger, within one snap, within the snap of finger you will tell the answer, correct? So two tier system, three tier system, four tier system. So it answer will be the two tier system, three tier system, sorry, three tier system. Gram panchayat, panchayat samiti, जिला परिषद, है ना। So three tier system is there in Panchayati Raj institution in Bihar. Okay guys, so the question था, I hope कि आपको ये क्वेश्चन अच्छा लगा होगा। अगर अच्छा लगा तो लाइक करना मत भूलिएगा और साथ में शेयर करना भी मत भूलिएगा अपने दोस्तों के बीच में, ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक ये पहुंच सके और आप लोगों का लाइकिंग ही, सब्सक्रिप्शन ही हमें बूस्टअप करता है। Thank you.